उधारण तीन संख्या रेखा पर वर्गमुल दो का इस्थान निर्धारण कीजिए हल उधारण तीन हल हमने सबसे पहले संख्या रेखा बनाई हैं शंख्या रेखा में बिन्दू A पर एक लंब खीचा है A B तो 0 से A तक के दूरी 0 को हम यहाँ पर O मान लेते हैं इसको बिन्दू 0 को यहाँ पर O मान लेते हैं O, A की Lomba E की Kai है. और हमने A से एक Lomb खीचा है. और इस A B की Lomba E की Kai है. O, A A की Kai और A B का जो Lomba E की Kai इसके पच्छाद हमने O और B को जोड दिया है, मिला दिया है सरल, रिखा से रिखाखर्ण O B को हमने मिलाया A B हमारे पास एक ही काई है एक ही काई लिया वा यहाँ पे हम देखेंगे कि O B की लंबाई क्या है तो इसके लिए देखेंगे हम त्रिभूच O A B में हम यहाँ पे पायथाकुरस प्रमे का प्रयोग करेंगे हम जानते हैं पायथाकुरस प्रमे से विकर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन अधार का वर्ग तो अधार हमारे पास O E है इसका वर्ग ले लिए हमने अब हमें ग्याद करना है कि O B की लंबाई कितनी है तो इसके लिए हमने AB जो numb है वो एक ही काई का लिया है कवर्ग और OA की जो lumpाई है वो भी एक ही काई हमने माना है अब हम ज्याद करेंगे कि O B की lumpाई कितनी है यह एक कवर्ग हो गया एक धन एक कवर्ग एक तो O B का मान हो जाएंगा एक और एक दो O B का वर्ग बराबर दो या O B का जो मान हो जाएंगा वर्ग का पक्षांतर करेंगे तो वर्ग मुल दो यहां पे आ जाएंगा इस तरह से हमने देखा कि O से लेके B की जो लंबाई है वहा वर्ग मुल दो है अब हम प्रकार की सहता से O को केंद्र मान कर O B त्रिज्या जिसका O B की लंबाई वर्मुल दो है O B त्रिज्या लेकर एक चाप हमने खीचा यह संख्या रेखा को बिंदु P पर काड़ता है चुकि O B का मान वर्मुल दो है अतहा O P भी वर्मुल दो है याने संख्या रेखा पर P ऐसा बिंदु है जहां यहां वर्मुल दो को दर्शाता है अतहां यहां कोई भी परिमे संख्या नहीं आ सकती यहां पर P का मान वर्मुल दो है इस तरह से यह उधारन का हल हुआ इसी तरह हम संख्या रेखा पर वर्मुल दो का इस्थान निर्धारित करते हैं सबसे पहले हम संख्या रेखा लिए संख्या रेखा पर बिंदु A जो है O से A की काई की है और हमने A B जो है एक लंग खिचा है जिसकी लंबाई भी A की काई है O और B को हमने जोड़ा है जहां O B का मान वर्मुल दो है आईए देखते हैं कि O B का मान वर्मुल दो किस तरह से हुआ है तो हम देखते हैं त्रिभूच त्रिभूच O A B में यहां पर हम पायथागोरस तरीक का प्रयोग करेंगे इसमें हम जानते हैं कि पायथागोरस तरीक में विकर्ण जो की O B है मारे पास विकर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन अधार का वर्ग होता है तो यहां पर हम O B का मान निकालेंगे O B का वर्ग बराबर A B हमारा A की काई है और हमने O A को भी A की काई माना है और हमने लंब भी A B बराबर A की काई खीचा है तो इस तरह से उबी का वर्ग बराबर एक का वर्ग हो गया एक और एक का वर्ग हो गया एक इस तरह से उबी बराबर उबी का वर्ग बराबर दो या उबी बराबर वर्ग का पक्षांदर करेंगे तो जो दाए पक्ष में जो दो है हमारा वर्ग मूल दो बन जाएंगा इस तरह से हमने देखा कि ओभी की जो लंबाई है वह वर्ग मूल दो है यहाँ पे हम वो को केंद्र मान कर ओभी तरिज्या का एक चाप काटेंगे जो की संख्या रेखा को पी बिंदू पर काटता है यहाँ पे हम पुना पी से एक लंब डालेंगे यहाँ पे पी बिंदू जो है संख्या रेखा पर वर्ग मूल दो को दर्शाती है इसके बाद पस्चात हम पी पर एक लंब डालेंग जो की PC होंगा जिसकी लंबाई एक ही काई है और हमें अब ग्याद करना है कि OC की लंबाई कितनी है तो इसके लिए आईए देखते हैं त्रिभुच O PC में त्रिभुच समलम त्रिभुच है हमारे पास O PC इस पे हम पायथाकुरस प्रमे का पुना प्रयोग करेंगे यहां पे हमारे पास विकर्ड जो है वो OC का वर्ग है बराबर लंब जो है हमारे पास PC है तो हम जानते हैं कि पायथाकुरस प्रमे में विकर्ड का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन अधार जो है हमारा O P का वर्ग है अधार यहां पे हम OC का मान ग्याद करेंगे कि OC विकर्ड की लंबाई कित्ति है तो हमने P से जो हमने लंब डाला है PC यह हमारा A की का और OP जो है इसकी जो लंबाई है वहां वर्ग मुल 2 है का वर्ग क्योंकि हमने P बिंदू को संख्यारिका पर बताया था कि P बिंदू जो है संख्यारिका पर वर्ग मुल 2 को प्रदर्शित करती है इस तरह से ओ से लेके पी की जो लंबाई है वहाँ वर्ग मुल दो है आईए आगे देखते हैं ओसी का वर्ग बराबर एक का वर्ग हमारा एक हुआ और उसी तरह से वर्ग मुल दो का वर्ग यहाँ पे दो हो जाएंगा या OC का वर्ग बराबर एक और दो तीन हुआ या OC बराबर वर्ग का पक्षांतर करेंगे तो यह तीन बनेगा वर्ग मूल तीन इस तरह से OC की लंबाई जो है वर्ग मूल तीन है तो यहाँ पर P पर हमने P पर एक लंब CP कीचे थे हमने जिसमें CP एक ही काई है और O और C O को C से जोड़ा O को केंदर मान कर पुना O को केंदर मान कर OC त्रिज्जा का चाप काटा जो संख्या रेखा को बिंदु Q पर मिलाता है O Q की जो दूरी है संख्या रेखा में वहाँ वर्ग मूल तीन को प्रदर्शित करेंगी क्योंकि OC जो हमारा है उसकी लंबाई हमारी वर्ग मूल तीन है और क्योंकि हमने वह को केंदर मान कर OC त्रिज्जा का चाप हमने काटा है जो की संख्या रेखा को Q बिंदु पर काटता है तो बिंदु Q जो है या O Q की जो कुल दूरी है वह वर्ग मूल तीन को प्रदर्शित करती है तहां वर्मुल तीन बिंदू क्यू के संगत है इस तरह से यहाई इसका हल है